नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हमारे YouTube channel top 10 Indian में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम मशहूर भारतीय अभिनेत्री trisha krishnan के बारे में बात करने वाले हैं। इनके जीवन के उतार चढ़ाव की पूरी कहानी मैं बताने वाली हूँ। trisha krishnan के ट्विटर अकाउंट में कितने फॉलोअर्स हैं, इनके परिवार में उमा कृष्णन कौन है और trisha krishnan मैरिज कब होने वाली है, ऐसे कई सवालों के जवाब आज आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों, अगर आप trisha krishnan के फैन हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो आइए वीडियो की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों, trisha krishnan दक्षिण भारतीय फिल्म उद्योग में सबसे खूबसूरत और सबसे प्रतिभाशाली अभिनेत्रियों में से एक हैं। एक अभिनेत्री के रूप में उनकी असाधारण बहुमुखी प्रतिभा, अच्छे लुक्स और ग्रेसफुल पर्सनालिटी की बदौलत पावर हाउस परफॉर्मर की बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है। दोस्तों, इनका जन्म 4 मई 1983 को तमिलनाडु के चेन्नई में हुआ था। वर्तमान में त्रिशा की एज 37 वर्ष है। दोस्तों, इनके परिवार में ये एक इकलौती संतान है। इसके अलावा इनके पिता की कोई भी संतान नहीं है। इनके पिता का नाम कृष्णन है और हैदराबाद की एक 5 स्टार होटल में अपनी जनरल मैनेजर की सेवा प्रदान करते थे। माँ का नाम उमा कृष्णन है, जो उसके घर की देखभाल करती हैं एवं हाउसवाइफ हैं। trisha krishnan की अभी तक शादी नहीं हुई है। 2000 के साल में trisha krishnan ने मिस चेन्नई सौंदर्य की प्रतियोगिता भी जीती थी। दोस्तों, बात करें trisha krishnan की पढ़ाई की तो दोस्तों इन्होंने चेन्नई शहर के चर्च पार्क के सेक्रेड हार्ट मैट्रिकुलेशन स्कूल से अपना प्राइमरी अभ्यास पूरा किया था। trisha krishnan ने अपनी कॉलेज काल की शिक्षा Ethiraj college for women Chennai से स्नातक की पदवी प्राप्त की है। इनको तैरना, पढ़ना और गाने सुनने का बहुत शौक है। दोस्तों, बात करें trisha krishnan की संपत्ति की तो दोस्तों किसी की संपूर्ण संपत्ति का अंदाज लगाना मुश्किल है, लेकिन सोशल मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक अभिनेत्री trisha krishnan अपने जीवन के पिछले 20 वर्षों से दक्षिण भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में अपना अभिनय किरदार निभा रही हैं और इनके पास तकरीबन 28 करोड़ रुपए यानी 4 मिलियन डॉलर की संपत्ति का मालिक बताया जाता है। दोस्तों, बात करें इनके अभिनय करियर की तो दोस्तों trisha krishnan ने अपने अभिनय की शुरुआत सुपरस्टार गायिका फाल्गुनी पाठक के एक सॉन्ग मेरी चुनर उड़ उड़ जाए से की हुई है। उस सॉन्ग में आयशा टाकिया की एक फ्रेंड का रोल अदा करती नजर आती हैं। इस गाने के बाद ही त्रिशा की पसंद Tamil फिल्म की शूटिंग के लिए सिलेक्ट की गई थी। इसकी पहली 1999 की साल की Tamil फिल्म का नाम जोड़ी था, लेकिन उसमें इनका अभिनय किरदार कुछ खास नहीं था।
अब बात करते हैं trisha krishnan के फिल्मी सफ़र की। तो दोस्तों, इनकी मुख्य भूमिका वाली फिल्म लेसा में त्रिशा का एक्टर का रोल मिला था, लेकिन इनको रिलीज़ होने में ज़्यादा वक्त लग गया था। इसके बाद 2003 में फिल्म सामी में अभिनय किया और इस फिल्म में trisha krishnan ने Tamil ब्राह्मण की बेटी का अभिनय किरदार का रोल निभाया था। इनकी फिल्म सामी सबसे पहली सुपरहिट और सफल फिल्म रही थी। इसके बाद इन्होंने विजय और अजित कुमार जैसे अभिनेताओं के साथ भी अपना अभिनय किया है। इन्होंने bollywood की हिंदी फिल्मों में भी अभिनय किया है। इनकी पहली हिंदी फिल्म खट्टा मीठा है और इन्होंने अक्षय कुमार के साथ अभिनय किया है। trisha krishnan ने कन्नड़ फिल्मों में भी अभिनय किया है। इनकी पहली कन्नड़ मूवी 2014 साल की पावर है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं त्रिशा के बारे में कुछ रोचक फैक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों, trisha krishnan ने कई साउथ फिल्म फेयर पुरस्कार जीते हैं। इन्होंने एक इंटरनेशनल साउथ फिल्म पुरस्कार और एक नंदी अवार्ड भी जीता है। त्रिशा ने 2020 तक 50 से भी अधिक फिल्मों में अपना अभिनय किरदार कर चुकी हैं। दोस्तों, आपको बता दें, trisha krishnan की शुरुआती भूमिका एक हॉर्लिक्स एड में थी। त्रिशा ने 19 वर्ष में एक बच्चे की माता का रोल किया था। त्रिशा की सिर्फ एक ही कन्नड़ फिल्म पावर है जो 2014 की साल में रिलीज हुई थी और इस फिल्म में कन्नड़ अभिनेता डॉक्टर राजकुमार के बेटे पुनीत राजकुमार ने अभिनय किया है। तो दोस्तों, ये थी trisha krishnan के बारे में कुछ खास बातें। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए जुड़े रहें हमारे YouTube channel top 10 Indian के साथ। फिर मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।